नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं हिंदी साहित्य पर आधारित वन लाइनर क्वेश्चंस। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। शॉर्ट वीडियो में हम बहुत सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, देखने वाले हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और परीक्षाओं से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, तो पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। और दोस्तों हर वीडियो में कुछ ना कुछ नया सीखने को, जानने को मिलता है, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और चैनल के PlayList में जाएं, वहां पे न्यू बैच जून 2021 के नाम से PlayList दी हुई है, उसे ज़रूर से ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें जो भी कराया जा रहा है वो आने वाली परीक्षाओं, मतलब जो जुलाई के एंड में और अगस्त में होने वाली परीक्षाएं हैं, उनके लिए वो वीडियोस बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। और कोई भी समस्या या प्रॉब्लम हो रही हो पढ़ाई से रिलेटेड, तो आप मैसेज या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए।
तो वन लाइनर क्वेश्चन की बात करते हैं तो पहला है यहाँ पे, अतीत के चलचित्र के रचयिता कौन है? तो हमने पढ़ा था महादेवी वर्मा। अशोक के फूल निबंध संग्रह के रचनाकार कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। अष्टछाप के सर्वश्रेष्ठ भक्त कवि कौन है? सूरदास। आंसू जो कि काव्य है के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद। एक नार पिया को भानी, तन को तन वाको सगरा ज्यों पानी, यह पंक्ति किस भाषा की है? ब्रज भाषा की है। कामायनी किस प्रकार का ग्रंथ है? कामायनी एक महाकाव्य है। गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया है? बिहारी लाल ने। गाथा, जिसे गाहा भी किसी ने कहा है, कहने से किस लोक प्रचलित काव्य भाषा का बोध होता है? प्राकृत। घनिष्ठ की शुद्ध उत्तरावस्था क्या है? घनिष्ठतर। चारु शब्द की शुद्ध भावात्मक संज्ञा क्या है? चारुता। चिंतामणि के रचयिता कौन है? रामचंद्र शुक्ल। जो अपनी जान खपाते हैं उनका हक उन लोगों से ज़्यादा है जो केवल रुपया लगाते हैं, यह कथन गोदान के किस पात्र द्वारा कहा गया है? महतो द्वारा कहा गया है। महतो एक पात्र है, उसके द्वारा ये कहा गया है। जो जिण शासन भासियऊ सो मई कहियऊ सारू, जो पालई सई भाऊ करी सो तरी पावई पारू। इस दोहे के रचनाकार कौन है? देवसेन। झरना काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद। दुरित दुख दैन न थे जब ज्ञात, अपरिचित अपरिचित जरा मरण भ्रूपात, इस पंक्ति के रचनाकार कौन है? सुमित्रानंदन पंत। देखन जो देखन जो पाऊं तऊ पठाऊं जमलोक हाथ, दूजो ना लगाऊं वार करो एक कर को, ये पंक्तियां किस कवि द्वारा सृजित हैं? नाभादास द्वारा।
दोहा कोश के रचयिता कौन है? सरहपा या सरहपाद। नमक का दरोगा कहानी के लेखक कौन है? प्रेमचंद। नागनंदा नामक संस्कृत नाटक की रचना किस शासक ने की? हर्षवर्धन ने। नाट्यशास्त्र की रचना किसने की है? भरत मुनि ने। निराला के राम तुलसी के राम से भिन्न और भवभूति के राम के निकट हैं, यह कथन किस हिंदी आलोचक का है? डॉक्टर रामविलास शर्मा का। निरुत्तर शब्द का शुद्ध संधि विच्छेद क्या है? निधन उत्तर। निशा निमंत्रण के रचनाकार कौन है? हरिवंश राय बच्चन। पंचवटी में कौन सा समास है? द्विगु समास। पद्मावत किसकी रचना है? मलिक मोहम्मद जायसी की। परहित सरस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? तुलसीदास। पल्लव के रचयिता कौन है? सुमित्रा नंदन पंत। पवित्रता की माप है मलिनता, सुख का आलोचक है दुख, पुण्य की कसौटी है पाप, यह कथन स्कंद गुप्त नाटक के किस पात्र का है? देवसेना। प्रगतिवाद उपयोगितावाद का दूसरा नाम है, यह कथन किसका है? नंद दुलारे वाजपेयी का। प्रभात फेरी काव्य के रचनाकार कौन है? नरेंद्र शर्मा। प्रियदर्शिका नामक संस्कृत ग्रंथ की रचना किस शासक ने की है? हर्षवर्धन ने। प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? लल्लू लाल जी। बांगरू बोली का किस बोली से निकट का संबंध है? खड़ी बोली। बैताल पचीसी के रचनाकार कौन है? सूरती मिश्र। भक्तमाल भक्ति काल के कवियों की प्राथमिक जानकारी देता है, इसके रचयिता कौन थे? नाभादास। भरहुत स्तूप, भरहुत स्तूप का निर्माण किसने कराया था? पुष्यमित्र शुंग ने। पुष्यमित्र शुंग ने। भारत भारती जो कि काव्य है कि रचनाकार कौन है? मैथिली शरण गुप्त। मनुष्य के आचरण के प्रवर्तक भाव या मनोविकार ही होते हैं, बुद्धि नहीं, यह कथन किसका है? रामचंद्र शुक्ल का। रस मीमांसा रस सिद्धांत से संबंधित पुस्तक है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। रानी केतकी की कहानी की भाषा को क्या कहा जाता है? खड़ी बोली। रामचरितमानस में कितने कांड हैं? सात कांड हैं। रामचरितमानस का जो प्रधान रस है वो किस रस को मान्यता मिली है? भक्ति रस को। लहरें व्योम चूमती उठती, चपलाएं असंख्य नचती, पंक्ति जयशंकर प्रसाद की किस रचना का अंश है? कामायनी।
शिवा बावनी के रचनाकार कौन है? भूषण। संस्कृत के चार अध्याय किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की। सांच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, इस पंक्ति के रचयिता कौन है? कबीर। सुंदर परम किशोर बैक्रम चंचल नयन विशाल, कर मुरली सिर मोर पंख पीताम्बर उर बरमाल, ये पंक्तियाँ किस रचना की रचनाकार की हैं? तो ये पंक्तियाँ हैं सूरदास जी की। सुहाग के नूपुर के रचयिता कौन है? अमृतलाल नागर। हरिश्चंद्री हिंदी शब्द का प्रयोग किस इतिहासकार ने इतिहास ग्रंथ में किया था? रामचंद्र शुक्ल ने अपने इतिहास ग्रंथ में। हितोपदेश की रचना किसने की है? नारायण पंडित ने। हिंदी साहित्य का अतीत भाग एक के लेखक का नाम क्या है? डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र। कनक कनक तय सौगुनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार है? यमक अलंकार। पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? चंद बरदाई। अंकोर वाट कहाँ स्थित है? कंबोडिया में। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे वन लाइनर क्वेश्चंस, जिसमें हमने लगभग चौवन प्रश्नों को देखा। तो दोस्तों अगली वीडियो में भी हम और कुछ प्रश्न लेकर आएंगे। इसी तरह से हम तैयारी करते रहेंगे जब तक एग्जाम्स नहीं हो जाते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।